नमस्कार दोस्तों, एक अरसे बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है। दरअसल पिछले हफ्ते मैं यहाँ मौजूद नहीं था और एक स्टोरी के सिलसिले में पूर्वी उत्तर प्रदेश गया था मैं, और एक ऐसी स्टोरी जो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि इस हफ्ते के अंत तक आपके सामने आएगी। इसका नाता पूर्वी उत्तर प्रदेश से है। पूर्वी उत्तर प्रदेश जहाँ गोरखपुर है, बनारस है, कुशीनगर है। बहरहाल आज एक बहुत अहम दिन है। 5 अक्टूबर 1991 को रामनाथ गोयनका, जो कि इंडियन एक्सप्रेस के संस्थापक थे, इंडियन एक्सप्रेस के पब्लिशर थे, उनका देहांत हो गया था, यानी कि आज उनकी पुण्यतिथि है। रामनाथ गोयनका जो कि सोच थे इंडियन एक्सप्रेस के पीछे, और आप लोगों में से कई लोग इस बात को जानते हैं, कई लोग इस बात को जानते हैं कि इंडियन एक्सप्रेस दरअसल उन गिने चुने अखबारों में से एक है जो सत्ता को हमेशा से चुनौती देता आया है। जब देश में आपातकाल था 1975 से 1970 तक के बीच, यह वो वक्त था जब रामनाथ गोयनका के नेतृत्व में इंडियन एक्सप्रेस ने सीधी चुनौती उस वक्त की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को दी थी। इंडियन एक्सप्रेस ने उसके बाद बोफोर्स के दौरान, बोफोर्स के दौरान राजीव गांधी से तल्ख सवाल किए थे। यानी कि एक तरह से कहा जाए तो इंडियन एक्सप्रेस हमेशा से ही सत्ता विरोधी पत्रकारिता में विश्वास करता रहा है, एंटी एस्टैब्लिशमेंट जर्नलिज्म में। और सच बताऊँ दोस्तों तो पत्रकारिता का पहला अध्याय, या ये कहा जाए पत्रकारिता की आत्मा क्या होती है, ये मैंने इंडियन एक्सप्रेस की सोच से ही समझा है। मेरा यह मानना है कि जो पत्रकार है उसे ताकतवर से, उसे सत्ता में बैठे शख्स से सवाल करना चाहिए, और खासकर सत्ता में बैठे ताकतवर शख्स से। मेरी इस बात पर गौर कीजिएगा, सत्ता में बैठे ताकतवर शख्स से, क्योंकि आजाद भारत के इतिहास में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन गिने चुने प्रधानमंत्रियों में से हैं जिनके, जिनके हाथों में असीम ताकत है, असीम ताकत है। इस दौरान बहुत कुछ हो रहा है। समानांतर तौर पर रैशनलिस्ट को, कुछ पत्रकारों को मौत के घाट उतारा गया है। गोरक्षा के नाम पर गुंडागर्दी हो रही है, जिस पर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत सतही चिंता जताई थी। इसके अलावा वादा अच्छे दिनों का था, मगर क्या परोसा जा रहा आप भी जानते हैं। मुझे याद है 2014 में तमाम मोदी भक्त कहा करते थे कि देश की एकमात्र उम्मीद मोदी हैं, सिर्फ मोदी मोदी मोदी। अब तीन साल बाद वो कह रहे हैं कि भाई मोदी नहीं तो और कौन। माना कि अर्थव्यवस्था के बहुत खस्ता हाल हैं, मगर मोदी नहीं तो और कौन, यानी कि राग बदल गया है। इस सरकार से सवाल जाना बेहद जरूरी है, मगर ऐसा हो नहीं रहा है, ऐसा हो नहीं रहा है। और इसकी जिम्मेदारी काफी हद तक पत्रकारों पर है। दिक्कत क्या है दोस्तों कि बीजेपी सत्ता में होते हुए भी उसे विपक्ष का सुख हासिल है, यानी कहने को वह सत्ता में है, मगर हमारे कुछ चैनल्स, कुछ अखबार जो हैं, वो लगातार सवाल सिर्फ विपक्ष में बैठे नेताओं से ही करते हैं। वो विपक्ष जो पिट पिटा गया है, कांग्रेस चवालीस सीटों पर आ गई है, आम आदमी पार्टी के जो नेता हैं अरविंद केजरीवाल, उनका मुँह बंद है, समाजवादी पार्टी बिखरी हुई है, मगर तमाम डिबेट्स में आप देख रहे होंगे कि पिटाई जो है वो विपक्ष के नेताओं की होती है। कुछ चैनल्स ने बाकायदा इसे एक एजेंडा बना दिया है। कल जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विज्ञान भवन में अर्थव्यवस्था पर अपनी बात रखी थी, आज आपने देखा होगा तमाम डिबेट्स में, तमाम डिबेट्स में कुछ एंकर्स इतना उग्र होकर विपक्ष पर सवाल खड़ा कर रहे थे, वो अपने आप में अप्रत्याशित था। अरे भाई, सत्ता में बीजेपी है, सत्ता में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, लिहाजा सवाल उन्हीं से किए जाएँगे। विपक्ष का वक्त निकल गया। और सबसे जो हास्यास्पद बात यह थी कि जब सबसे हास्यास्पद बात यह थी कि जब मुंबई में मुंबई में हादसा हुआ था, भगदड़ मची थी जिसमें कई आधा दर्जन लोग मारे गए थे, तो उस दौरान मुझे याद है एक चैनल ने पृथ्वीराज चौहान और आपके शरद पवार, यानी कि विपक्ष के नेता जो सत्ता में भी नहीं है, इनको कटघरे में रखा था। वो ये भूल गए कि इस वक्त सत्ता में बीजेपी है। सवाल देवेंद्र फडणवीस से किए जाने चाहिए कि उनकी ढाई साल से सरकार है, उन्होंने क्यों नहीं उस स्टेशन पर ध्यान दिया जहाँ पर यह भगदड़ मची। सवाल केंद्र में बैठी रेलवे रेल मंत्री से सवाल किए जाने चाहिए, उनसे ऐसा सवाल क्यों नहीं किया जा रहा था? क्यों कटघरे में पूर्व मुख्यमंत्रियों को रखा जा रहा था?
और अगर आप कुछ चैनल्स में बहस के मुद्दे भी देखें तो किन मुद्दों पर चर्चा हो रही है? वंदे मातरम, मुसलमान वंदे मातरम क्यों नहीं गाता है? राष्ट्रगान पर बहस हो रही है। तो ऐसा लग रहा है कि कुछ चैनल्स के लिए बुनियादी मुद्दे जो हैं वो पूरी तरह से गायब हैं। किसानों का मुद्दा नहीं है। फॉरेन पॉलिसी में आए दिन जो भारत को दिक्कतें पेश आ रही हैं, हम जो लगातार घिरते जा रहे हैं तमाम जगहों से, उसकी कोई चर्चा नहीं है। इकोनॉमी पर एक बहुत गंभीर बहस होनी चाहिए जिसकी कोई चर्चा नहीं है। तो ये तमाम मुद्दे हैं जिसकी वजह से एक बहुत चिंता पैदा होती है। और एक और नई चीज सामने उभर कर आ रही है जो पहले कभी नहीं हुआ। जब कोई पत्रकार प्रधानमंत्री को या किसी मंत्री को खुला खत लिखता है तो उसका जवाब प्रधानमंत्री या कोई नेता नहीं देता है। उस पत्रकार के खत का जवाब दरअसल एक और पत्रकार देता है। वो पत्रकार जो कि प्रधानमंत्री मोदी की भक्ति में लीन है पूरी तरह से। अरे साहब, जब सवाल किया जा रहा है सत्ता से तो आपको क्या दिक्कत है? आप क्यों जवाब दे रहे हैं सत्ता का? जो जवाब सरकार को देना चाहिए वो पत्रकार क्यों दे रहा है? और यही नहीं, यही नहीं, देखिए अगर आप जवाब दीजिए मुझे बात समझ आती है। सबसे दुखद बात यह है, सबसे दुखद बात यह है कि जवाब के नाम पर पत्रकार, जो पत्रकार सत्ता से सवाल कर रहा है उसके साथ अपशब्दों का इस्तेमाल करते हैं। तुम बीमार हो, तुम फलाना हो, तुम ढिमकाना हो। और यही नहीं, यही नहीं, अगर एक पत्रकार यह कह रहा है कि भाई मेरी जान को खतरा है, मुझे टारगेट किया जा रहा है, मेरे, मेरे टेलीफोन नंबर को सार्वजनिक कर दिया जाता है और मुझे गालियाँ दी जाती हैं, तो उसके दर्द को समझने के बजाय, चलिए आप उसका दर्द मत समझिए, उसका आप मजाक उड़ाते हो, उसका आप उपहास करते हो। तो मेरा सवाल इन पत्रकारों से है, क्या तुमने पिछले तीन सालों में, क्या तुमने पिछले तीन सालों में मौजूदा सरकार से, मौजूदा सरकार से कोई कठिन सवाल किए? मौजूदा सरकार से क्या तुमने कोई कठिन सवाल किए? तो जाहिर सी बात है कि जब तुमने मौजूदा सरकार से कठिन सवाल नहीं किए तो लोग तुम्हें गालियाँ क्यों देंगे? लोग तुम्हें कटघरे में क्यों खड़े करेंगे? और हकीकत यह है कि आज की तारीख में यह पत्रकार जो दूसरे पत्रकारों को निशाना बना रहे हैं, इनका वजूद, इनका वजूद दरअसल इस सरकार के चलते है।
क्या यह बात सच नहीं है कि कुछ लोगों को नौकरियों पर भी सत्ता से जुड़े लोगों ने लगाया है? क्या यह बात सच नहीं है? आप खुद जानते हैं, आप खुद जानते हैं कि आपको नौकरी पर किसने लगाया है। क्या यह बात सच नहीं है? यह हकीकत है, यह हकीकत है। और यही नहीं, आप इन खास किस्म के पत्रकारों का twitter टाइमलाइन खगालिए तो सिर्फ बीजेपी की तारीफ दिखाई देती है और विपक्ष की बुराई, विपक्ष का मजाक। ये लोग मानो स्वयंभू मोदी भक्त हैं। मैं ये नहीं समझ पाता हूँ कि आप किसी राजनेता की भक्ति को एक तमगे की तरह कैसे पहन सकते हैं। आप एक राजनेता की भक्ति को एक तमगे की तरह कैसे पहन सकते हैं? अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आपको twitter पे फॉलो कर दिया तो आप सातवें आसमान पे पहुँच जाते हैं। कुछ दिनों पहले मैं एक टेलीविजन चैनल पर देख रहा था तो एक, एक एंकर के, एक, एक रिपोर्टर कह रहा था कि अभी अभी कुछ ही देर, देर पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मेरी तरफ देखा है। अरे बाप रे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आ, आ, आप अपनी नजरें आप पर इनायत कर दी, कितनी बड़ी बात हो गई। तो यह मैं बात बिल्कुल नहीं समझ पा रहा हूँ कि सत्ता की तारीफ, उसका ध्यान आपके लिए इतना जरूरी क्यों है? उसकी तारीफ आपके लिए जरूरी क्यों है? आप क्यों इतने उतावले हुए जा रहे हैं कि आपको सत्ता में मौजूद जो नेता है वो तारीफ करे? इसकी बात हम बाद में करेंगे, मगर मैं आपको इंडियन एक्सप्रेस के मौजूदा एडिटर राजकमल झा, उन्होंने रामनाथ गोयनका अवार्ड्स के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जो कड़ा संदेश दिया था वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। इसे गौर से सुनिएगा। आपके सामने राजकमल झा हैं और उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को क्या कहा, आप सुनिए, मैं उसका तर्जुमा बाद में करूँगा।
It makes us, you know, you, you also said a few wonderful things about journalists, which makes us a little nervous. You may not find it in Wikipedia, but Sri Ramnath Goenka, and it's a fact, and I can say that as, as the editor of the Indian Express, he did sack a journalist when he heard that the chief minister of a state told him that आपका रिपोर्टर बहुत अच्छा काम कर रहा है।
That's very, very important, especially in an age, and I turned 50 this year, so I can say that, uh, when we have a generation of journalists who are growing up in an age of retweets and likes, and they do not know that criticism from a government is a badge of honor.
सुना आपने राजकमल झा ने क्या कहा? राजकमल झा ने कहा कि रामनाथ गोयनका ने एक रिपोर्टर को नौकरी से निकाल दिया था क्योंकि एक रिपोर्टर ने एक रिपोर्टर ने ये एक रिपोर्टर की तारीफ में एक मुख्यमंत्री ने कहा था कि आपका रिपोर्टर बहुत अच्छा काम कर रहा है, और उन्होंने कहा कि सत्ता पक्ष की तरफ से आलोचना बैज ऑफ ऑनर है, गर्व की बात है। आज कुछ पत्रकार इसे भूल गए हैं, आज कुछ पत्रकार इसे भूल गए हैं। आप विश्वास नहीं करेंगे, कुछ ऐसे पत्रकार हैं जो twitter पर निहायत ही अव्वल दर्जे के गालीबाज को टैग करते हैं जब कोई खबर वो देते हैं। वो गालीबाज जो कि बीजेपी समर्थक हैं, वो गालीबाज जिन्हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फॉलो करते हैं, उनके लिए, उनके लिए ऐसे लोगों का आशीर्वाद, भूल जाइए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उनके फॉलोअर्स का आशीर्वाद इनके लिए बहुत जरूरी है। मैं आपको बताता हूँ, कुछ दिनों पहले मेरी बहस हुई थी और इसका जिक्र मैंने कई बार पहले भी किया है। कुछ दिनों पहले बहस हुई थी मेरी एक पत्रकार से और उन्होंने मुझसे कहा था, अभिसार, तुम्हारी जो ये लेफ्ट विंग किस्म की पत्रकारिता है ना, इसके दिन लद गए। तो मैंने उनसे कहा कि भैया लेफ्ट विंग पत्रकारिता क्या होती है? हालाँकि मैं लेफ्ट विंग नहीं हूँ, मुझे वामपंथी बर्दाश्त नहीं होते हैं, सिरफिरे होते हैं एक नंबर के, मैं वामपंथियों से दूर रहता हूँ, मैं राष्ट्रवादी हूँ और गर्व से राष्ट्रवादी हूँ। तो, तो हुआ क्या कि, अ, मैंने उनसे पूछा, भैया लेफ्ट विंग पत्रकारिता क्या होती है? तो उन्होंने कहा कि सत्ता की आलोचना करना, सत्ता की आलोचना करना दरअसल लेफ्ट विंग पत्रकारिता है। तो मैंने उनसे कहा, भाई साहब पत्रकारिता क्या होती है? तो इन हुजूर ने कहा, इन हुजूर ने कहा कि दरअसल पत्रकारिता होती है सरकार के अच्छे कामों को प्रमोट करना, सरकार के अच्छे कामों को प्रमोट करना, यानी कि जो, जो काम पब्लिक रिलेशंस डिपार्टमेंट में को, को करना चाहिए, ये सज्जन कर रहे हैं मोदी काल में।
देखिए, सवाल ये कि हम पिछले तीन सालों से यही देख रहे हैं, हम यही देख रहे हैं जहाँ सत्ता से तीखे सवाल पूछना हम बंद कर चुके हैं, सत्ता से तीखे सवाल करना हम बंद कर चुके हैं, जहाँ सत्ता की तारीफ को हम एक बैज ऑफ ऑनर की तरह पहनते हैं, मानो कोई बहुत बड़ी तारीफ हो गई है। और यही नहीं, जैसे कि मैंने आपको कहा, पत्रकार के खिलाफ एक दूसरा पत्रकार सुपारी लेता है, उसका मजाक उड़ाना, उसकी मजबूरी का माहौल, एक तरह से माहौल उड़ाना, तो एक बहुत ही अजीबोगरीब काल में हम रह रहे हैं, बहुत ही अजीबोगरीब काल में रह रहे हैं। आपको देखिए ये समझना होगा कि आज की तारीख में अगर कुछ पत्रकार इस सरकार के, मोदी सरकार के पिछलग्गू हो गए हैं तो उसकी बहुत बड़ी वजह क्या है? उसकी बड़ी वजह यह है कि कहीं तो कोई पत्रकार होता है, वो उसका मालिक बीजेपी पार्टी का सांसद होता है, या किसी न किसी तरीके से बीजेपी या मोदी सरकार से उसका लिंक होता है। मसलन मैं आपको एक पत्रकार जिनके मालिक एनडीए में वाइस चेयरमैन हैं, उन्होंने कुछ दिनों पहले क्या कहा था मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, उसका हिंदी में मैं तर्जुमा कर रहा हूँ, उन्होंने अंग्रेजी में कहा था। इस राष्ट्रवादी पत्रकार ने दहाड़ते हुए कहा, तो कहिए दोस्तों, ऐसे पाकिस्तान प्रेमियों, आईएसआई परस्तों के साथ क्या किया जाए? यह जिक्र कर रहे थे लिबरल्स का, उदारवादियों का। क्या सुलूक किया जाए? क्या वक्त नहीं आ गया है कि इन्हें एक एक करके एक्सपोज किया जाए? दोस्तों, <clears throat> अगर मैं, अगर मैं राजद्रोह करता हूँ, अगर मैं देशद्रोह करता हूँ, तो एक कानून है, आप मुझे अदालत ले जाइए, मेरे खिलाफ मुकदमा कीजिए, मुझे जेल भेजिए। मगर इस तरह से आप एक खुले मंच पर लोगों को भड़का रहे हैं कि ऐसे पत्रकारों का क्या सुलूक किया जाए। आप भड़का रहे हैं लोगों को एक ऐसे माहौल में जहाँ लोग एक शख्स की भक्ति में अपना आपा खो रहे हैं। आप इसका मतलब समझते हैं? बिल्कुल सही कहा, और यह मेरा ही, मेरा ही शब्द थे कुछ दिनों पहले, आकांक्षा ने बिल्कुल सही कहा। दरअसल ये, ये भक्ति का चरस काल है।
और सिर्फ जनता ने चरस नहीं चढ़ा रखी, कुछ पत्रकारों ने चरस चढ़ा रखी है, मगर उसके पीछे उनका डर भी है। <clears throat> क्योंकि अगर इन्होंने सत्ता से सवाल पूछना शुरू कर दिया तो दिक्कत यह हो जाएगी दोस्तों कि इनके अपने इतिहास की वजह से, क्योंकि ये पहले तिहाड़ जेल जा चुके हैं एक्सटॉर्शन के चक्कर में, इन्हें दोबारा जेल जाना पड़ जाएगा। एक और पत्रकार हैं जिन्होंने 548 मिनट एक आर्म्स डीलर के साथ बात की थी, अगर वो तीखे सवाल करने लग जाएँगे सत्ता पक्ष से तो उन्हें जेल में जाना पड़ जाएगा। तो इसी डर को, इसी डर की वजह से, इसी डर की वजह से दरअसल वो ये कर रहे हैं, वो भड़का रहे हैं, अफजल प्रेमी गैंग जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं जो अपने आप में ठीक नहीं है। देखिए, आप आलोचना कीजिए, आप आलोचना कीजिए, मगर आप भड़काइए मत, क्योंकि कल को अगर एक और हमला होता है तो उसके, उसका, उसका दोष किस पर होगा? <clears throat> अभी कुछ दिनों पहले राजदीप सरदेसाई के खिलाफ एक चैनल जो है खबर चला रहा था, और न सिर्फ खबर चला रहा था बल्कि नीचे लोगों से संदेश भी मंगवाए जा रहे थे, और वो संदेश इतने ज्यादा प्रोवोकेटिव थे, इतने ज्यादा भड़काऊ थे कि आप उसकी कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। क्या चैनल ऐसे कर रहा है? मुझे याद है गौरी लंकेश की मृत्यु के बाद, उनकी हत्या के बाद, जब मंच पर कुछ सीपीएम के नेता आ गए तो कुछ पत्रकारों की जुबान तब जाके खुली। गौरी लंकेश की हत्या पर उन्होंने कोई टिप्पणी नहीं की, उन्होंने तब जाके बोलना शुरू किया। जब शांतनु भौमिक की हत्या हुई तब उन्होंने जाकर बोलना शुरू किया कि भाई गौरी लंकेश पर तो आपने इतना बवाल किया, शांतनु भौमिक के टाइम आप चुप क्यों हैं? जो गलत है, क्योंकि गौरी लंकेश की जब हत्या हुई थी तो मैं प्रेस क्लब गया था, शांतनु भौमिक की हत्या हुई थी तो मैं प्रेस क्लब गया था। मगर मेरा सवाल आपसे है, चाहे शांतनु भौमिक की हत्या हो या गौरी लंकेश की हत्या, जो हमारी बिरादरी के, आप कहां थे? कहां थे आप? आप क्यों सिर्फ twitter पर बैठ के बड़ी-बड़ी बातें कर रहे थे? आप क्यों नहीं आए सड़क पर मेरे साथ कंधे से कंधा मिलाने? और अगर आपको लगता है कि प्रेस क्लब आने से आपकी तौहीन हो जाती तो आप मुझे बोलते, आप जहां बोलते मैं वहां आता और आपके साथ खड़े होता। आप जहां शोक मनाओगे मैं वहां आने को तैयार हूं। दिक्कत यह है दोस्तों, दिक्कत यह है दोस्तों कि अब अगर आप कोई सवाल उठाते हैं ना सत्ता पक्ष से, तो आपसे सीधे यह कहा जाता है कि अरे आप गौरी लंकेश के बारे में सवाल तो उठा रहे हो, मगर <clears throat> राजदेव रंजन जिसे उस मुसलमान शहाबुद्दीन ने मारा, उसके खिलाफ आपने क्यों नहीं, अ, अ, सवाल उठाया? आप में से कई लोग, आप में से कई लोगों ने मुझे इनबॉक्स किया, मुझे गंदी गंदी गालियां दी, और आप मुझसे कह रहे थे कि तुम में हिम्मत थी शहाबुद्दीन से सवाल करते? यह सवाल आप लोगों में से कई लोगों ने किया है, किया है ना? तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं, आंख, अपनी आंख और कान खुले रखिए। मेरा काम पत्रकारिता का है, प्रोपेगेंडा करना नहीं है उन पत्रकारों की तरह जो मोदी भक्ति में लगे हुए हैं। मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि न सिर्फ मैंने शहाबुद्दीन पर रिपोर्ट की, बल्कि मैं उसके गढ़ में गया, मैं उसके गढ़ में गया, उसके घर में गया। मैंने उन लोगों का दर्द, उन लोगों का दर्द को महसूस किया जिन्हें शहाबुद्दीन ने जान से मार दिया था। आपके सामने उस रिपोर्ट, ये देखिए,
बिस्तर पर खुद को घसीटती है। मेरी मदद के लिए उठे हाथ को भी नजरअंदाज कर देती है।
ये चंदा बाबू और उनकी पत्नी है जिनके तीन बेटों को शहाबुद्दीन ने मार दिया।
तीन बेटों को खो देने के सामने यही तकलीफ तो
ये मेरी रिपोर्ट है।
चंदा बाबू, अब जबकि मोहम्मद शहाबुद्दीन रिहा हो गया है, तो किस तरह से आपकी जिंदगी में किस तरह का परिवर्तन आया है?
हमारे जिंदगी में परिवर्तन तो उसी वक्त आ गया जिस वक्त <laughs> जिस वक्त जो है हमारे दो, दो लाल को तो मारा गया, दो बच्चों को तो मारा गया, लेकिन तीसरे बच्चे को मार देने के बाद हमारे जिंदगी में वैसा परिवर्तन आया कि लगा कि हमारी मौत हो गई, अब जिंदा हम नहीं रहेंगे, अब वह भी हमें मार डालेगा, वह भी हमें भी मार डालेगा। क्योंकि उसके दिमाग में एक ही चीज थी कि इसको भी मार दिया, और उसने कहा भी था कि अपना मकान लिख दो। अब बताइए कि भला हम फोन से हम पूछे थे कि हजूर मकान लिख देंगे तो हम रहेंगे कहाँ, तो बोला कि हमको क्या मतलब।
बेल पर रिहा हुआ है तो फिर वही आतंक करेगा जो पहले करता था। दूसरे का घर लूटेगा, दूसरे का।
तो यही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि मैं गया था, मैं शहाबुद्दीन के गढ़ गया था, उसके घर गया था और मैंने राजदेव रंजन चंदा बाबू के तीन बेटों की मौत का मुद्दा उठाया था। आप में से कई लोग मुझसे यह भी कहते हैं कि क्या तुम में हिम्मत है मालदा पर सवाल करने की, जहां पर मुसलमानों ने तथाकथित तौर पर हिंदुओं को निशाना बनाया, या कमलेश तिवारी पर जिसे जेल में बंद करके रखा गया क्योंकि उन्होंने पैगंबर मोहम्मद, पैगंबर मोहम्मद की तौहीन की थी। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने मालदा का मुद्दा भी उठाया था, मैंने कमलेश तिवारी का मुद्दा भी उठाया था। उसने अगर पैगंबर मोहम्मद साहब की बेइज्जती की, ये इसकी आलोचना की जानी चाहिए और कानून के तहत उस पर कार्रवाई की जानी चाहिए। मगर कुछ मुसलमान नेता उसे मौत के घाट उतारने की बात कर रहे थे, तो मैंने इसकी भी आलोचना की थी। मैं आपको सुनाता हूं मैंने क्या कहा था, आइए।
कभी ऐसा नहीं कहा, लेकिन कमलेश तिवारी को तो
अजय गौतम, वारिस पठान,
owaisi, अकबरुद्दीन owaisi.
फांसी होनी चाहिए।
अजय गौतम एक मिनट मुझे सवाल करने दीजिए।
हमारी ये मांग है सरकार से कि कमलेश तिवारी का जल्द से ट्रायल चालू करके फांसी दी जाए उसको।
वारिस पठान सुनिए, वारिस पठान सुनिए, वारिस पठान मेरा सवाल आपसे है, आप एक राजनीतिक रहनुमा हैं और आप फांसी चढ़ाने की बात कर रहे हैं जो कानून इस देश में एग्जिस्ट नहीं करता।
कोई नहीं कहा है।
आप जो ईश निंदा कानून की बात कर रहे हैं वो पाकिस्तान जैसे मुल्कों में है।
ये वकील भी है शायद, जहां तक मेरी जानकारी है।
आपको शर्म नहीं आती वारिस पठान, आपको शर्म नहीं आती? आप ईश निंदा कानून इस देश में लाना चाहते हैं?
नहीं, हमारे देश में भी हुई है, हमारे देश में भी मैंने क्या कहा है कि सुनिए, आप ट्रायल चलाइए, सुनिए मैंने क्या कहा, उसकी ट्रायल चलाइए और जल्दी से ट्रायल चला के उसको भी फांसी दे दीजिए।
किस बात पे फांसी मिले?
आपने याकूब मेमन को तो फांसी दिया, तो कमलेश तिवारी जैसा इंसान इस देश के लिए नहीं, पूरे मुसलमान जाति के लिए, पूरी मुसलमान जाति का वो दुश्मन है।
अरे किस बात पे फांसी मिले मुझे बताइए। कानून वारिस पठान मुझे, वारिस पठान मुझे शर्म आती है, वारिस पठान मुझे शर्म आती है कि आप खुद को, आप खुद को रहनुमा कहते हैं, आप खुद को राजनीतिक रहनुमा कहते हैं वारिस पठान।
वो इंसान पूरे मुसलमान जाति का दुश्मन है। उसने इतनी गंदी बात हमारे हुजूर के बाद में कही है जो हमारे दिल में लगती है बात, हमारे दिल पे बात लगती है।
दिल पे लगती है, मगर उसके लिए एक पूरा कानूनी ढांचा है जिसके जरिए आपकी समस्याएं संबोधित की जा सकती है।
मैं एडवोकेट भी हूं, मैं एडवोकेट पहले हूं, फिर एमएलए बना हूं मैं। मुझे कानून पता है कि ऐसे शख्स को बिल्कुल मैं मानता हूं, संविधान को मानता हूं, कानून को मानता हूं।
तो अकबरुद्दीन owaisi और asaduddin owaisi की बात क्यों नहीं करते वारिस पठान?
तो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा कि मैंने मालदा का उद्दा, मालदा का मुद्दा भी उठाया, मैंने राजदेव रंजन जिसे शहाबुद्दीन ने कथित तौर पर मौत के घाट उतार दिया था, चंदा बाबू के तीन बच्चे जिन्हें शहाबुद्दीन ने मौत के घाट उतार दिया था, मैंने तमाम मुद्दे उठाए हैं। मगर सवाल ये, और मैंने ग्राउंड रिपोर्ट की है, मैं, मैं वहां गया हूं, मगर जो पत्रकार बैठ के मोदी भक्ति करते हैं ये जमीन पर कितनी बार निकलते हैं? तुम हमें तो गाली दे सकते हो उन पत्रकारों को जो मोदी सरकार से सवाल करते हैं, मगर मेरा तुम लोगों से सवाल है कि तुम खुद पत्रकारिता के नाम पर क्या कर रहे हो? तुमने सुपारी ले रखी है दूसरे पत्रकारों के नाम पे। कितने बड़े शर्म की बात है, कितने बड़े शर्म की बात है कि तुमने सुपारी ले रखी है दूसरे पत्रकारों के नाम पे और पत्रकारिता को आज की तारीख में तुमने मजाक बना दिया है, मजाक बना दिया तुमने। बहरहाल यह आपकी अंतरात्मा पर है कि आप क्या करना चाहते हैं, मगर मुझे अपनी पत्रकारिता के लिए किसी को जवाबदेही देने की जरूरत नहीं है। मैंने आपको यह सिर्फ दिखाया क्योंकि लोगों की याददाश्त बहुत कमजोर है, वो भूल जाते हैं कि आज की तारीख में जब आप मुझे गाली दे रहे हैं ना, आप ये भी देखिए कि मैंने किस तरह से इन लोगों से सवाल किए हैं। और थोड़ा खंगालिए अपने इतिहास को कि यूपीए के कार्यकाल के दौरान हमने किस तरह से सवालात किए थे इनसे, हमने किस तरह से उन्हें कटघरे पे खड़ा किया था। बहरहाल जैसे कि मैंने बताया कि आज रामनाथ गोयनका साहब की पुण्यतिथि थी। वो पत्रकारिता जिससे मैं इंस्पायर्ड हूँ, वो पत्रकारिता जिसे मैं त्यागने नहीं वाला हूँ। मैं सत्ता पक्ष से सवाल उठाता रहूँगा और और भी कई पत्रकार हैं जो इस तरह से सवाल उठाते रहे। जिन्हें नहीं उठाना है वो ना उठाएँ, ये उनकी अंतरात्मा की बात है। अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, शब खैर।